इस वक्त मौजूद है हम Rabdi Aawas के पास। आप बता दें आज की 27 सितंबर है, किसानों ने आज भारत बंद बुलाया है। आरजेडी ने भी इसका समर्थन किया है। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने जब जातीय जनगणना को लेकर बयान दे रहे थे उसी वक्त उन्होंने इस बात को कहा है कि 27 सितंबर को जब भारत बंद बुलाया है किसानों ने तो उसका भी हम समर्थन करेंगे। महागठबंधन की बैठक के बाद Tejashwi Yadav ने ये फैसला लिया था कि हम भी जो किसानों का समर्थन है वो करने वाले हैं और उसके बाद वो दिल्ली गए। हालांकि आज ये कहा जा रहा है कि दिल्ली से जो है वो दिल्ली के बॉर्डर पर जहां किसान प्रदर्शन करेंगे वहां उनके पहुंचने की त-, जो तस्वीर है वो निकलकर सामने आ सकती है। लेकिन फ़िलहाल आरजेडी के, अ, जो, अ, Rabdi Aawas है वहां पर हम मौजूद हैं। वहां की क्या तस्वीरें हैं वो दिखाने के लिए हम यहाँ पहुँचे हैं। और ये तस्वीरें देखिए Rabdi Aawas के हैं। फिलहाल, अ, तेज प्रताप यादव भी यहाँ नहीं रह रहे हैं क्योंकि तेज प्रताप यादव का अपना आवास है तो वो अपने आवास पे ही रहते हैं। लेकिन, अ, Rabdi Aawas के पास की जो तस्वीरें हैं आपको बता दें कि कहीं ना कहीं तमाम जो जब किसानों के समर्थन की बात कही गई है तो इसको लेकर आरजेडी की तरफ से क्या कुछ तस्वीरें निकलकर सामने आएगी वो तो फिलहाल देखने वाली बात होगी। लेकिन आज जब आरजेडी के तरफ जो Rabdi Aawas की जो नज़ारा है वो दिखाने के लिए हम आपको पहुंचे कि Rabdi Aawas के पास किस तरीके का माहौल है, अ, क्या यहाँ पर कोई नेता पहुंचेंगे, यहाँ से किसी प्रकार की किसी चीज़ की शुरुआत होगी या जो इन, उनका पार्टी दफ्तर है वहीं से इन चीज़ों की शुरुआत होगी। आपको बता दें कि किसान जो है वो, अ, कई महीनों से जो है वो बॉर्डर पर हैं अपनी मांगों को लेकर और कहीं ना कहीं वो तस्वीर आप लगातार देखते होंगे अपनी स्क्रीन पर कि किस तरीके से जो तमाम किसान हैं वो लगातार प्रदर्शन करते हैं अपनी मांगों को लेकर। तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने की बात लगातार जो किसान हैं वो कह रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इसको लेकर जो है वो आपको बता दें कि आंदोलन स्थल पर गांव किसानों नहीं, नहीं बुलाया जाएगा। गाजीपुर या जो दिल्ली की हम बात कर रहे हैं कि दिल्ली में किस तरीके से जो है प्रदर्शन होगा हम उसकी बात करेंगे। आंदोलनकारी किसानों ने 27 सितंबर को भारत बंद की पूरी तैयारी कर ली है। सुबह 6 बजे से शाम 4 बजे तक दिल्ली बॉर्डर के सभी रास्तों पर किसान धरने पर बैठेंगे। आंदोलन स्थल पर गांव से किसान को नहीं बुलाया जाएगा। गाजीपुर बॉर्डर पर बैठे किसान ही एन एच ट्वेंटी फोर और एन एच नाइन को ट्रैफिक के लिए बंद कर देंगे। भारतीय किसान यूनियन के यूपी के प्रदेश अध्यक्ष राजवीर सिंह यादव ने बताया कि आंदोलन स्थल पर काफ़ी बड़ी संख्या में किसान पहले से मौजूद हैं। वे किसान यहां ही भारत बंद की योजना के तहत कार्य करेंगे। यूपी के जनपदों से किसान उस दिन यहां नहीं आएंगे। वे अपने अपने क्षेत्र में बंद का आयोजन करेंगे। और अलग अलग जो किसान बॉर्डर पर पहुंचते हैं अलग अलग जगहों से, तो वो लोग बॉर्डर पर नहीं पहुंचेंगे, बल्कि अपने ही उस जगह पर मौजूद हैं जहां रहते हैं, वहीं पर उसको बंद करने का जो काम है वहां से करना है। तो कहीं ना कहीं संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा है कि बंद का आयोजन सुबह छः बजे शाम चार बजे तक के लिए किया गया है। इस दौरान सभी सरकारी और जो निजी दफ्तर, शिक्षण और संस्थान, दुकानें, उद्योग और व्यवसायिक प्रतिष्ठान बंद रहेंगे। बंद के सभी आपात प्रतिष्ठानों, सेवाओं, अस्पतालों, दवा दुकान के राहत एवं बचाव कार्य को इन निजी इमरजेंसी सेवाओं से वंचित रखा गया है। आपको बता दें कि स्वास्थ्य से रिलेटेड जो तमाम चीज़ें हैं उन तमाम चीज़ों को छोड़ा गया है और बाकी चीज़ें को किसानों ने बंद कर दिया है। और Rabdi Aawas के पास की ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे थे। हमारे पीछे बैनर भी देख सकते हैं कि किस तरीके से बैनर लगाया गया है कि आज किसान आंदोलन है और इसको लेकर आज bharat band है। जो महागठबंधन ने इसकी जो बात कही है, महागठबंधन इसका समर्थन करता है। ये पोस्टर आप हमारे पीछे लगे हुए देख रहे हैं। कैमरा पर्सन नीरज के साथ मैं रंजन सिंह, patna.